महाराष्ट्र में राजनीति इस समय बड़ी जोर पकड़ रही है, चाहे उद्धव गुट हो, शिंदे गुट हो या फिर राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी, क्योंकि इस समय महाराष्ट्र एक तरह से कहें तो केंद्र की राजनीति का भी एक तरह से किनारा बना हुआ है। चाहे शरद पवार हो, uddhav thackeray हो, ममता बनर्जी हो और कई ऐसे नेता इस समय विपक्ष की एक लामबंदी के लिए इकट्ठे हो रहे हैं। परंतु एक बयान, पहले ये बयान सुन लीजिए, इसके बाद इस वीडियो में आपको जानकारी प्रारंभ करते हैं।
आज जो सरकार चल रही है वो ज्यादा दिन तक नहीं चलने वाली। बीजेपी नहीं चाहती कि सरकार ज्यादा दिन चले।
महाराष्ट्र में शिंदे फडणवीस सरकार का डेथ वारंट जारी हो चुका है। यह सरकार अगले 15-20 दिनों में गिर जाएगी। uddhav thackeray गुट के सांसद sanjay raut ने रविवार को यह बयान दिया। उनका इशारा सुप्रीम कोर्ट के फैसले की तरफ था। दरअसल सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ की अध्यक्ष वाली पांच जजों की बेंच ने पिछले दिनों उद्धव सरकार गिरने के मामले में उद्धव गुट, शिंदे गुट और राज्यपाल की ओर से दलीलें सुनने के बाद फैसला सुरक्षित रख लिया था। इस सुनवाई के बाद उद्धव गुट के sanjay raut जैसे नेताओं को लग रहा है कि सुप्रीम कोर्ट उनके पक्ष में फैसला कर सकता है। सबसे पहले ये तीन संकेत एक तरह से समझने का प्रयास करते हैं जिससे sanjay raut 15-20 दिनों में शिंदे सरकार गिरने का दावा कर रहे हैं। पहला बिंदु, सुनवाई के आखिरी दिन यानी कि 23 मार्च को संविधान पीठ ने uddhav thackeray के वकील अभिषेक मनु सिंघवी से पूछा, तो आपके हिसाब से हमें क्या करना चाहिए? आपको दोबारा बहाल कर दें, लेकिन आपने तो इस्तीफा दे दिया। इसका मतलब तो यह हुआ कि कोर्ट इस्तीफा दे चुकी सरकार को बहाल करने का आदेश दे। इसमें दूसरा बिंदु ये भी थोड़ा समझिए, संविधान पीठ ने यह भी कहा है कि उसे लगता है कि गवर्नर का उद्धव सरकार को विश्वास मत साबित करने के लिए कहना एक तरह से अवैध था। और इसमें तीसरा बिंदु यह है कि एनसीपी नेता अजीत पवार ने 18 अप्रैल को अपने ट्विटर बायो से पार्टी का चुनाव चिन्ह हटा लिया था। इससे भी शोर मचा कि सुप्रीम कोर्ट शिंदे सरकार के खिलाफ फैसला सुनाने वाली है। इसलिए खुद को बचाने के लिए बीजेपी सरकार अजीत पवार के जरिए 16 विधायकों का इंतजाम कर रही है। इन तीनों संकेतों से ये कयास लगाए जा रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट उद्धव सरकार को बहाल करने के बारे में सोच रही है। मतलब यह फैसला कि उद्धव गुट के पक्ष में आ सकता है। NAZAR TODAY में आज इससे जुड़े वो पेच जानेंगे जिसमें सुप्रीम कोर्ट को फैसला करना है। नमस्कार, मेरा नाम है नीरज पंचोली, आप देख रहे हैं NAZAR TODAY।
इसमें पहला बिंदु जो है, चलिए ये भी समझते हैं कि इसमें राज्यपाल की जो भूमिका है वो क्या है। राज्यपाल की नियुक्ति केंद्र सरकार करती है। आमतौर पर वह केंद्र में सरकार बनने वाले दल से जुड़ा हुआ नेता होता है। कोई ब्यूरोक्रेट, रिटायर सैन्य अधिकारी या जज होने पर भी वह केंद्र सरकार में अपनी विचारधारा को मानने वाले शख्स को ही राज्यपाल बनाती है। महाराष्ट्र के मामले में अब तक राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी इस कुर्सी पर बैठने वाले पहले भाजपा के सीनियर लीडर थे। उत्तराखंड में भाजपा सरकार के सीएम भी रहे हैं। राज्यपालों पर केंद्र सरकार के इशारे पर काम करने के आरोप लगातार लगते ही आए हैं। उनके राजनीतिक फैसलों से भी ऐसा जाहिर होता है। महाराष्ट्र में उद्धव सरकार गिरने के मामले में भी राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी के फैसलों को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई है। तकनीक की बातें छोड़ दें तो राज्यपाल की जिम्मेदारी यह होती है कि वह राज्य में बहुमत वाली स्थायी सरकार बनाने में सक्षम जो पार्टी है या गठबंधन के जो लीडर हैं, नेता हैं, उनके सरकार बनाने को उनको न्योता दें। सरकार बनने के बाद कभी अगर राज्यपाल को लगता है कि मुख्यमंत्री के पास बहुमत नहीं है तो वह सीएम से सदन में बहुमत साबित करने को कह सकता है। हालांकि ये भी मनमाने तरीके से वह राज्यपाल नहीं कर सकते। इसके लिए भी उन्हें किसी राजनीतिक दल से सूचना या मांग मिलनी चाहिए। इसके अलावा हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर भी राज्यपाल सीएम से बहुमत साबित करने को कह सकता है। इसमें दूसरा बिंदु, विधानसभा स्पीकर की क्या भूमिका है। उस सदन का स्पीकर उस सदन का वह नेता होता है जो बहुमत से चुना जाता है। इसलिए देश में सभी जितनी भी विधानसभाएं हैं उनमें सब में स्पीकर आमतौर पर जो सरकार बनी है उस या जिस गठबंधन के तौर पर बनी है उसे ही स्पीकर बनाया जाता है और राज्यपाल की तरह ही एक तरह से इसको देखा जाता है। स्पीकर ज़्यादा मामलों में राज्य सरकार या सत्ताधारी पार्टी के पक्ष में ही फैसला लेते हैं। महाराष्ट्र में उद्धव सरकार गिरने के दौरान स्पीकर नहीं थे। कानून के मुताबिक स्पीकर न होने के पर उनके सभी संवैधानिक काम एक तरह से डिप्टी स्पीकर करता है। महाराष्ट्र में एनसीपी के नरहरि रिजवाल डिप्टी स्पीकर थे। आपको जानकारी होगी, शरद पवार ने एनसीपी तब महाराष्ट्र में सरकार चलाने वाली महाविकास अघाड़ी यानी कि एमवीए का हिस्सा थी और लगभग अब भी है। सरकार बनने या गिरने के मामले में स्पीकर के पास कुछ खास हथियार होते हैं, जैसे किसी भी पार्टी में फूट होने की स्थिति में दल बदल कानून कैसे लागू होगा, इसका अंतिम फैसला विधानसभा अध्यक्ष ही करते हैं। राजनीतिक चलन के मुताबिक आमतौर पर स्पीकर अपनी ही पार्टी को फायदा पहुंचाने वाले फैसले लेते हैं। महाराष्ट्र में यही आशंका थी, तभी eknath shinde ने सुप्रीम कोर्ट के एक पुराने फैसले नबाम रेबिया केस का सहारा लेकर स्पीकर के इस ताकत पर एक तरह से रोक लगा दी। इस बारे में आगे डिटेल में जानेंगे। अब इसमें तीसरा बिंदु ये समझते चलते हैं कि आखिर महाराष्ट्र में हुआ क्या। तो इसको समझने के लिए पहले आपको विधानसभा की जितनी भी सीटें हैं पहले उसका एक मोटा माटी समीकरण समझा देते हैं। महाराष्ट्र की 288 विधानसभा सीटों पर 2019 में चुनाव हुए थे। इस चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को 106 विधायकों के साथ राज्य की सबसे बड़ी पार्टी बनकर भाजपा उभरी थी। मुख्यमंत्री पद को लेकर शिवसेना और बीजेपी में गठबंधन की बात एक तरह से नहीं बन पाई। ऐसे में छप्पन विधायकों वाली शिवसेना ने चौवालीस विधायकों वाली कांग्रेस और तिरपन विधायकों वाली राष्ट्रवादी कांग्रेस के साथ मिलकर महाविकास अघाड़ी सरकार बनाई। मई 2022 महाराष्ट्र सरकार में नगर विकास मंत्री थे शिवसेना नेता एकनाथ शिंदे उनचालीस विधायकों के साथ बागी हो जाते हैं। महाराष्ट्र केस में इस बार एकनाथ शिंदे ने बनाम रेबिया के केस का फायदा उठाया। साथ ही महाराष्ट्र विधानसभा में डिप्टी स्पीकर के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव का नोटिस दे दिया ताकि डिप्टी स्पीकर शिंदे गुट के 16 विधायकों की अयोग्यता पर फैसला न ले पाए। इसी बीच राज्यपाल ने uddhav thackeray को बहुमत सिद्ध करने के लिए कह दिया था और उद्धव गुट उससे पहले सुप्रीम कोर्ट गए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने राज्यपाल के फैसले को बरकरार रखा। जैसे कि उम्मीद थी, राज्यपाल ने जैसे ही देखा कि शिंदे गुट के पास बहुमत है, उन्होंने तुरंत बहुमत सिद्ध करने के लिए uddhav thackeray सरकार को कह दिया। एक तरफ तो डिप्टी स्पीकर के हाथ बांध दिए गए, दूसरी तरफ राज्यपाल फैसले ले रहे थे। उद्धव को जब लगा कि उनके पास बहुमत नहीं है, संख्या बल नहीं है, तो उन्होंने वोटिंग से पहले ही अपना इस्तीफा दे दिया। इसके बाद महाविकास अघाड़ी सरकार गिर गई। ऐसे में दो बड़े सवाल हैं जिन पर सुप्रीम कोर्ट में हाल फिलहाल में जो बहस हुई है। पहला, क्या राज्यपाल ऐसा कर सकते थे? उद्धव गुट की दलील, उद्धव गुट की ओर से सीनियर एडवोकेट कपिल सिब्बल ने कोर्ट में कहा कि कभी फूट से अलग हुआ कोई खेमा एक गुट ही रहता है, वह पॉलिटिकल पार्टी नहीं बन सकता। राजनीतिक दल कौन है इसका फैसला चुनाव आयोग करता है। उन्होंने कहा कि राजनीतिक दल के चुनाव चिन्ह पर ही विधायक चुन के जाते हैं। विधानमंडल में भी राजनीतिक दल की अहमियत सबसे ज्यादा है, मगर जब तक चुनाव आयोग ने शिंदे खेमे को राजनीतिक दल के तौर पर मान्यता नहीं दी थी, तब महाराष्ट्र में राज्यपाल ने किस आधार पर शिंदे गुट को बहुमत साबित करने का मौका दिया। सिब्बल ने यह भी दलील दी कि महाराष्ट्र के राज्यपाल ने मनमाने तौर पर चौंतीस विधायकों को असली शिवसेना मान लिया। उनका यह काम संविधान विरोधी था। गवर्नर सिर्फ मान्यता प्राप्त दलों से चर्चा कर सकते हैं, किसी गुट से बिल्कुल भी नहीं।
किस हैसियत से राज्यपाल ने eknath shinde से मुलाकात की और उन्हें मुख्यमंत्री पद की शपथ दिलाई? राज्यपाल ने अपने द्वारा विभाजन की क्यों मान्यता दी, जो दसवीं अनुसूची के तहत वैध आधार नहीं है? shinde गुट की दलील, shinde गुट की ओर से सुप्रीम कोर्ट में यह कहा गया था कि उस वक्त उद्धव के नेतृत्व वाली महाविकास अघाड़ी सरकार अल्पमत में आ गई है। ऐसे में राज्यपाल ने बीजेपी को समर्थन हासिल करने वाले shinde गुट को सरकार बनाने का न्योता दिया। इसमें कोई गलत बात नहीं थी। और इसमें दूसरा बिंदु यह है कि क्या डिप्टी स्पीकर जो उपाध्यक्ष होता है उसको ऐसा करने से रोका जा सकता है? उद्धव गुट की दलील की ओर से कपिल सिब्बल ने संविधान पीठ को यह बताया कि दल बदल कानून के तहत सिर्फ स्पीकर या डिप्टी स्पीकर ही कार्रवाई कर सकते हैं। इस मामले में नबाम रेबिया केस का हवाला देकर जब एक तरह से उन सबके हाथ बांध दिए गए, ऐसे में हम फिर से आया राम गया राम वाले पीरियड में चले गए, यानी कभी विधायकों को तोड़कर कोई भी स्थिर सरकार गिराई जा सकती है। shinde गुट की दलील, shinde गुट के वकील ने सुप्रीम कोर्ट में 2016 में नबाम रेबिया केस का उदाहरण दिया था, जिसमें सुप्रीम कोर्ट की संविधान पीठ फैसला दे चुकी है। विधानसभा स्पीकर उस वक्त सूरत के विधायकों की अयोग्यता के लिए अयोग्यता के लिए याचिका पर आगे नहीं बढ़ सकते हैं, जबकि स्पीकर को हटाने की पूर्व सूचना सदन में लंबित है, यानी स्पीकर तब अयोग्यता की कार्यवाही को आगे नहीं बढ़ा सकते जब खुद उन्हें हटाने का प्रस्ताव लंबित हो। इसी तरह जिस तरीके से आप इस मामले में समझ पाए होंगे कि डिप्टी स्पीकर या स्पीकर की भूमिका यहाँ तक ही रहती है कि जब तक वह अपने पद पर है वह अपनी शक्तियों का, अपने निर्णयों का बखूबी तरीके से इस्तेमाल करता है, परंतु जब खुद डिप्टी स्पीकर ही अपने पद पर नहीं थे तो उस समय राज्यपाल ने ये सब फैसले किए। इसी तरह की तमाम जानकारी, तमाम सूचनाओं के लिए देखते रहिए NAZAR TODAY। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। एवं इस हेतु आपका कोई सुझाव हो तो सादर आमंत्रित है हमारे कमेंट बॉक्स में। शुक्रिया।